अमस्कार प्रेविध्यार्थियों, नई समस्याएं अध्याय के अंतरगत हमने मुगलों विशेशकर हमने अकबर जहांगीर शाहजा आधी के बारे में पढ़ा, उनके सहिशुनुता पूर्वक भारत पर राज्य करते हुए, उनके धार्मिक सहिशुनुता के रवये के बारे करेंगे, देखें, ओरंग्जेब समय के विप्री चलने वाला शाषक था, जैसा कि बटा मैंने आपको बताया अभी ओरंग्जेब धर्मांद शाषक था, कटर सुन्नी मुसल्मान था, हिंदूों की प्रती उसकी जो नीती थी, बहुत ही कहूं की धर्मांदता पूर्ट थी कला साइते से उसे कोई प्रेम नहीं था, हिंदूों का पुराना घ्रनित जजिया कर लगा कर उसने उनके मंदिरों को तुड़वाया और प्रजा को बहुत बड़े हिस्से को उसने अपने खिलाफ कर लिया एक तरह से, उसने यहां तक की अभीमानी राजपुतों को भी ना जो औरंग्जेब की विरोधी नितियां थी, उसने उनको अपना शत्रू बना दिया था, बारत के पश्चिमी समुद्र टट पर उसने राष्टु कुटों के वन्शज रड़ाकू माराधू को भी कुरुद कर दिया, ठीक ऐसे समय में जब एक अत्पुत सैना नायक उठख लेकिन उनकी कमजोरी भी इसी मेल से पैदा होई, वह केवल खास किस्म की आंशिक राष्ट्रे था थी, कहने का अर्थ बटा यही है कि इसी समय 1784 में वारेन एस्टिम दिखी क्या लिखते हैं कि हिंदोस्तान धक्किन के तमाम लोगों में से केवल माराथा के मन में के हर व्यक्ति के मन पर है, मतलब माराथे जो थे वो राष्ट्रवात की भावना से ओत प्रोत हो करके अब उठ खड़े होते हैं, मुगल सामराज्जे के खंडित होने का मेतुपुन कारण आर्थिक धाचे का चर्मराना भी है, किसान बार-बार इस समय विद्रो कर रहे थे और अंदोलन जो थे वो बड़े पैमाने पर हुए, बिटा इस समय दिल्ली के असपा सतनामियों का विद्रो, जाटो का विद्रो, अलग-अलग शेत्रों में जो कृशक समुदाय है, वो भी विद्रो पे उतर आया, और इस कारण जो मुगल सामराज्जे है, वो थोड़ा चर्मर आने लगा है, और इसी समय शिवाजी जिनका जन्म 1627 इस्वी में हुआ था, और पहाडी इलाकों के सक्त जान लोगों के आदर्श चापामार नेता थे वे, और उनकी जो नितियां थी, वे हिंदु राष्ट्रवाद को भी पोशित करती हैं, साथ ही शिवाजी जो आमने सामने के युद्ध में विश्वासना करके चापामार प्रदती से युद्ध करते थे, जिससे कि वो मुगलों को काफी लंबे समय तक चकाने में, जो है, एक तरह से सक्षम रहे, अब देखे, 1707 में और उनकी मृत्य होती है, और सो वश्तक भारत प्रदिकार के लिए संगर्श चलता रहा, 18 शतक भारत प्रदिकार के लिए 14 अविदार हैं, और उनकी में भारत भारती है थे, मराटे, दक्षिन में हैदर अली और उनका पुथटी